हेलो फ्रेंग्स नमस्ते मैं पुस्पा लता और आपको पुस्पा वीटी टीफ्स चैनल में आपका स्वागत है आज मैं दोस्तों आप लोग के सामने हेयर फॉल ट्रीट्मेंट सॉल्यूसन लेकर आई हूँ जी हैं बंद हो जाएंगे और काफी घने और सुंदर और काफी हेयर ग्रोथ भी करेंगे दोस्तों तो इस हेयर पैप को बनाने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है मैं आपको बताती हूं वैसे वैसे आप फॉलो कीजिए दोस्तों सबसे पहले एक कंटेनर लीजिए कंटेनर में घ घी कोई । घर्म कर लिए के यहुदा खुड़ई कर लिए का legitimate जो मारे स्कीन हेर सभी के लिए काफी यूज़फुल हैं काफी अच्छे फैदा करते हैं दोस्तों आप इससे जब लगाएं देखिए दोस्तों यह जो घी है इस घी में आपको बिटामिन E कैपसूल चार टैबलेट इस तरह से मिक्स करना है इस तरह से तोड़ा इसको गर्म कर लिजेगा तो लिक्रिफर्म हो जाएगा किसे बार दोस्तों आपको क्या करना है इसिस तरह से के हैर के पार्ट बना और इस तरह से एप्लाइव करते जाएं ऑप उपर से शुरू करें दोस्तों रूट्स से सुरू करें ach tips तक जाएं जी हैं दोस्तों को न थे आप लोग होते हैं जो ओपर अबोल बहुत भी साहिस तो है तो आप ऊसे होटा भूब जातेए उससे या हिवार जारे झाल जाते खृबन होने लगते हैं इसलिए दोस्तों ऐसा ना करें जब भी अप्लाई करें कोई भी वाइल तो आप उसे रूट से टिप्स तक जरूर अजबाएं ठीक है घी मैंने इसलिए बुला दोस्तों कि सुध घी आप एक वर हेर पे लगाएं दोस्तों फिर कोई भी तेल कोई भी स्पा करवाना भूल जाएंगी दोस्तों यह बहुत ही असरदार और घरेलू दादी नानी के समय से यह चलता है पहले लोग कि जितनी भी लेडिज लोग रहती थी उतके बाल घने और लंबग की उ छोदे तयों दोस्ता वो लोग ज्यादा अपने हेर पर घीय अपुणि करती थी पर किया फेस पर भी अप्लाई कर दी थी, फेस पी उनका काफी गलेजी होता था, इसलिए दोस्तो आप तो modern दिमाना आ गया जहां यह यह तेल ज्यादा महेंगा है तो यह ज्यादा अच्छा होगा यह प्रोड़क्ट ज्यादा कोशली है तो यह ज्यादा अच्छा होगा जी नहीं दोस्तों यह सबसे जो होगा वो जर से हट जाएगा इसलिए दोस्तों आप इस नुशके को जरूर अपनाईे इसे दोस्तों आपको अप्लाई तब करना है जब आप रात में सो रही है तो आपको पूरे हैर को अच्छे से पाट बाही पाट कर लें और अपने फिंगर्टिफ्स जो होते हैं उसस पूरे हेर पे इस तरह से पहले ऊपर में लगा लेना है फिर नीचे थोरा थोरा कड़कर आपको पूरे हेर इस तरह से मैं दिखाती है इस तरह से वायल घी आपको अपलाई करना घी और विटामिन E ठीक है दोस्तों आप अपने लेंद के नुसार आप गी बॉल में ले लें दोस्तों इससे आपके हेर काफी हरत्त कम जाएंगे और दूसरा चीज है दोस्तों जिससे आपका हेर फॉल कम हो वह है तर्मरी और इसे मैंने रोज वाटर से थुरा सा यह कर दिया ठीक है इसमें आपको क्या करना है एक बिटामीनी एक से दो बिटामीनी टैबलेश डालना है तर्मरीक आप सोचेंगे हेर में तर्मरीक क्यों लगाएं तर्मरीक दोस्तों आपके जो हेर में जो स्काल्प प्रॉब्लम है आपका हेर फॉल क्यों होता है दैंजरफ भी हो सकता है गंदगी भी हो सकता है आप हेर रेगुलर क्लीन नहीं करती है बहुत लोग सेंपू कर एच्छे से पानी नहीं डीडालते हैं तो जिससे क्या होता है वो दीरे-दीरे फई स्काल्प में हो जाता है एक स्काल्प में और उधे को ह sudah कि मैं है.. बिर आपका अपको-थी श्ब्टॉल हो ऑब कासी हिज हो में रॐकरें हो नना। इसमें दोस्तों आप थोड़ा सा लेमन जरूर मिलाएं, इसमें नुपूर मेंधी थोड़ा सा मिक्स करें, अभी मैं मिक्स नहीं कर रही हूं, ठीक है दोस्तों जब लगाना होगा तो करूंगी, संदे दोस्तों आपको क्या करना है, एक बॉल लेना है, खाली कंटेनर में लेमन जूस, टाला और विटामीनेर टायबलेच, मेहदी पौडर डाला है, उसके बाद आप दोस्तों बोलेटे उसको किस तरह से घौ असलेके तुर्णेशर तीए मिक्स करें के अपने अपने हेर पे उपन। मद्क पानी पर पेक्स प्रांक प्रभीति टर्ण पानी डालें उसे थोड़ा हाफ हो जाए और वो ग्रीम पानी हो जाए तो गैस को बंद करके उसे ठंडा होने दे जब वो पानी ठंडा हो जाएगा तो अच्छे से छनी से छान कर मेंदी में जो आपके हल्दी पॉडर और वाटर रोज वाटर लेमन जो आपका जो पैक बना दोगंटे के बाद दोस्तों आप इसे डो आप रहने दें दो घंटे के बाद दोस्तों आप इसे और पादी एक बार करें ठीक है लेकिन दोस्तों आपको एक बता देती हूं कि मैं घी वाला जो हेयर पैक है उसे बिलकुल भी इसकीप न करें घी हमारे हेयर के लिए बहुत ही फैदय मन्ध होता है यह आपका हेयर को काफी गलेजी भी बनाता है सुन्दर भी और साइनी भी बनाता है और हेयर फॉल को भी रोकता है इसलिए दोस्तों इसे बिल्कुल भी स्कीप ना करें यह सोच रहें कि मैं मेहंदी वाला पैक लगा लूँ और इसे छोड़ दू तो ऐसा ना करें मैं बताती हूँ आप ऐसा करें रात में घी और विटामीनी टैबलेस लगा लें और फिर सुवा में जो अभी मेंदी और नीम पता और टर्मरिक पॉडर रोजवाटर और लेमन जूस सबको मिक्स करके सैंपू करने से पहले इसे दो घंटा पहले आप अपलाई करें और फिर हैर वास करें ऐसा करने से दोस्तों आपको बहुत जल्दी हैर फॉल तो प्लीज लाइक और सस्क्राइब जरूर कीजिएगा अगर आपको ब्यूटी से रिलेटेड हेर से रिलेटेड एस्कीम प्रॉब्लम से रिलेटेड को भी प्रॉब्लम हो दोस्तों तो कॉमेंट सेक्शन में जाकर आप अपना कुस्सन मुझसे पूस सकते हैं मैं आपको नेक्श वीडियो आपको उसी पर बताऊंगी जी थाइंकिये दोस्तों आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए सस्क्राइब कीजिए और बेल आइकन को